नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्णाकांत आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल पर। दोस्तों, इंतजार की घड़ी समाप्त हो गई और आज 10 अप्रैल है। आज से आपका ऑनलाइन फॉर्म भरना स्टार्ट हो गया। तो आज ये मैं वीडियो 10 अप्रैल को बना रहा हूँ। बहुत से लड़के इसे बाद में देखेंगे, तो वही प्रोसेस है, आपको कैसे कैसे ऑनलाइन अप्लाई करना है, क्या करना है, क्योंकि यदि ऑनलाइन अप्लाई में आपका एक भी गलती होता है तो आपका रिजल्ट कहानी खत्म यहीं पर हो जाएगा। तो सबसे पहले आज बात करेंगे स्टेप बाय स्टेप कि आपको कैसे ऑनलाइन अप्लाई करना है, कहाँ पे गलती नहीं करना है। सबसे पहले हमारे से मिल लीजिए, थोड़ी सी है मेरे बारे में। मेरा नाम हुआ Krishna Kant Singh, अभी यूपीएससी की तैयारी कर रहा हूँ। इसके साथ चार सालों से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ। ये हमारा, यदि आपको ऑनलाइन अप्लाई आपसे नहीं हो रहा है, यदि आपको ऐसा लगता है कि सर हमसे गलती हो जाएगा, तो आपका ऑनलाइन अप्लाई हम लोग कर देंगे। हमारा नंबर है seven three seven zero eight four zero five zero four. क्योंकि मेरे दोस्त सब कुछ होना चाहिए, सब कुछ होना चाहिए, परंतु ऑनलाइन अप्लाई में कभी भी गलती नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका रिजल्ट कहानी खत्म हो जाएगा। फिर इक्यानवे दस बानवे छियानवे इकतालीस, ये दोनों हमारा व्हाट्सएप नंबर है प्लस कॉलिंग नंबर है। पर हाथ जोड़कर अनुरोध है आपसे कि आप हमें कॉल ना करें, बहुत ही ज़्यादा जरूरी हो तभी आप हमें कॉल करें। फेसबुक आईडी हम वहां पे फॉलो कर सकते हैं Krishna Kant Singh, and Instagram ID Krishnakant nine zero seven six है। यह अब अब तो ऑनलाइन अप्लाई भी होने लगा है, तो कुछ लोगों के मन में होगा कि सर तैयारी कैसे करें, कुछ भी तैयारी नहीं हुआ है। तो बहुत समय है भाई, अभी भी अभी भी आपके पास उठने का बहुत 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 बड़ा मौका है। यदि आप चाहते हैं कि आप अच्छे से तैयारी करें तो हमारी class चल रही है। सर class कहाँ चलती है? तो class सर गूगल मीट पे चलती है। सबसे अच्छा ऐप है, यहाँ पे आप अपने माइक को ऑन करके देख सक पूछ सकते हैं, कैमरा ऑन करके दिखा सकते हैं कि क्या पढ़ें क्या नहीं पढ़ें। तो गूगल मीट पे ऑनलाइन क्यूज ऑनलाइन class चलती है। दो टाइम अभी चल रही है, दो बजे से टू पी एम में और आठ पी एम में, एट पी एम में, दो टाइम में हमारी class गूगल मीट पे चलती है, ठीक है। जिसमें डेली लाइव class होता है, रिकॉर्डेड class मिलता है। आपका यदि छूट गया है तो आपको रिकॉर्डेड मिल जाएगा। यदि आप देखना चाहते हैं कि सर बहुत से लड़के कैसे बोलते हैं, अच्छा नहीं लगता है सुनने में कि सर फ्रॉड होगा, फ्रॉड होगा तो आप सबसे पहले वहां पे देख लीजिए जाकर यूट्यूब पे कि हाँ लाइव class होती है कि नहीं हुआ। तीन चार पांच वीडियो मैं यूट्यूब पे भी डाल चुका हूँ, लाइव class का रिकॉर्डिंग मैं यूट्यूब पे डाल चुका हूँ। तो कैसे class होती है, यदि आपको संतुष्टि हो तो आप class में आ सकते हैं। pdf, बहुत से pdf मिलेंगे जिसको आपको पूरा करना होगा। चैप्टर वाइज वीडियोज आपको मिलती है गूगल मीट पे, Previous year questions, और लोग बहुत खुश से हमारे ज्वाइन हो गए। अभी डेढ़ सौ लड़के हमारे class में ऑलरेडी पहले से प्रेजेंट हैं। टॉपर से बात करवाते हैं, एक टॉपर को हमने लाया है, इसी आज कल में एक टॉपर को और लाएंगे। फिर रिटर्न टेस्ट भी होगा कुछ दिनों में।
ये सब कितने का है? साढ़े चार सौ रुपये का है। कितने का है? मात्र साढ़े चार सौ रुपया का है। अब हम लोग बात करते हैं आपको किस नंबर पे कॉलिंग करना है, तो ये मैं सबसे पहले आपको बता दिया हूं कि आप seven three seven zero eight four zero five, यदि आपसे ऑनलाइन अप्लाई नहीं होता है तो आप हमें कॉल कर सकते हैं और अपना अप्लाई करवा सकते हैं। अब हम लोग बात करते हैं कि आपको ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है। तो ये देखिए, सबसे पहले ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए मैं यहाँ पे पोर्टल खोल चुका हूँ कि आपको करना क्या क्या है। सबसे पहले आपको करना क्या क्या है ऑनलाइन अप्लाई करने में। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको patna university का साइट खोलना है। patna university admission 2023, क्या लिखना है? patna university admission 2023। इस टाइप के साइट खुलेगा तो उसमें ये डेस्कटॉप व्यू है, मोबाइल पे आप लोग नहीं कीजिएगा, डेस्कटॉप पे ही कीजिएगा। सबसे पहले इस टाइप का व्यू आएगा, एक आएगा रेगुलर। सबसे पहले क्या आएगा? रेगुलर और वोकेशनल। तो जिनको रेगुलर लेना है रेगुलर लेंगे, जिसको जैसे वोकेशनल में क्या क्या आपका आता है, बीबीए आता है, बीसीए आता है, बीएमसी आता है, बीएसडब्ल्यू आता है, ये सारे के सारे आपके वोकेशनल में आते हैं। रेगुलर में कौन से आपको लेना है, जैसे आपको ज्योग्राफी करना है, साइंस से करना है, बीएससी करना BSc करना है या BA करना है या बीकॉम करना है, तो ये सब रेगुलर में आते हैं। तो आपको रेगुलर यहाँ पे सबसे पहले चूज करना है। जैसे ही आप यहाँ पे रेगुलर चूज करोगे तो इस तरीके का इंटरफेस आपको खुल के दिखाई देगा। इस तरह का इंटरफेस आपको मैं एक एक करके बताता हूँ आराम आराम से। इस तरीके का इंटरफेस सामने आपके दिखाई देगा। तो थोड़ा सा जूम भी आप लोगों के लिए इसको कर देता हूं कि आपको अच्छे से दिखाई दे। इस टाइप से, इस टाइप से आपको दिखाई देगा, इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। तो सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पर देख रहे हैं sign up for new application, तो साइन अप यहाँ पर, यहाँ पे टच करना है। सबसे पहले क्या करना है आपको, यहाँ पर टच करना है। जैसे ही आप यहाँ पे टच कर दोगे तो अगला क्या आएगा, अगला इस तरीके का इंटरफेस आएगा, इस तरीका, इस तरीके का इंटरफेस आएगा। तो इसमें सबसे पहले आपको गलत नहीं करना है, नाम सही सही लिखना है, ठीक है। मिडिल नेम है तो है, नहीं तो लास्ट नेम फिर आपको भर देना है। जैसे किसी का नाम है कि किसी का नाम है राम कुमार, तो यहाँ पे लिखेगा राम और लास्ट नेम में लिखेगा कुमार, राम कुमार। मोबाइल नंबर वो देना है जो आपके पास एनी टाइम हो, और ईमेल आईडी भी सही सही देना है, क्योंकि मोबाइल नंबर ईमेल आईडी पे ही आपका एडमिशन तक खेल खेलने वाले हैं, ठीक है। अप्लाइंग फॉर अंडर ग्रेजुएट पहले से रहेगा। यहाँ पे देखिए select intermediate ten plus two passing stream, आपको किससे पास किए, तो कोई आईएससी से पास किया है तो आईएससी, कोई आईकॉम किया है, कोई आईए किया है। नेशनलिटी इंडियन पहले से रहेगा। डोमिसाइल स्टेट में आपको जो जिस भी स्टेट है, जैसे कोई बिहार के हैं तो बिहार भरेंगे, अदर स्टेट। उसके बाद यहाँ पे क्या कर देना है, साइन अप। यहाँ पे क्या कर देना है, साइन अप करेंगे। जैसे ही साइन अप आप करेंगे तो आपको क्या ये, ये हो गया रेगुलर के लिए। वोकेशनल कोर्स वाले के लिए क्या करना होगा, वोकेशनल कोर्स वाले के लिए वही जैसे मिडिल नेम और लास्ट नेम ऐसे करके भरना है, मोबाइल नंबर भरना है, ईमेल आईडी भरना है, under graduate ten plus two plus science, और यहाँ पे आपको क्या करना है, कोर्स के बारे में टिक कर देना है। जैसे किसी को बीकॉम सेल्फ फाइनेंस करना है तो वो वोकेशनल में आएगा, बीबीए करना है, बैचलर फंक्शनल इंग्लिश करना है, मास कम्युनिकेशन करना है, तो उन सारे को टिक कर देना है जो जो आपको करने का इच्छा है। फिर यहाँ पर आपको साइन अप कर देना है। तो मैंने सबसे पहले क्या बताया, आप कंफ्यूज ना करें, ये बताया रेगुलर वालों के लिए, जिनको ये रेगुलर वालों का है, ये वाला रेगुलर वालों का है, और अगला जो है ये आपका, ये आपका है वोकेशनल वालों के लिए कैसे कैसे क्या करना है। जब अब आपको क्या क्या इसमें जरूरी बातें ध्यान देनी है, सबसे पहली बात, your first name middle name यदि है तो, and last name please do not use any suffix like mister और मिसेस। मिस्टर और मिसेस का आपको यूज नहीं करना है। Your mobile number for future communication, यदि कोई फ्यूचर में प्रॉब्लम होती है तो आपका नंबर होना चाहिए ऑन, वो आपको रखना है। Please use your personal mobile number not any others mobile number, अपने पर्सनल मोबाइल नंबर का यूज करें। Your email ID, valid email ID जो आपके मोबाइल में है वो ईमेल आईडी डालना है। Select course you want apply to, किस कोर्स के लिए अप्लाई करना है, BA BSc बीकॉम किसके लिए अप्लाई करना है वो आपको बताना है। Select intermediate passing stream, intermediate passing stream को सेलेक्ट करना है। After selecting you check the availability and various courses. कहने का मतलब है कि जैसे किन्हीं को बीसीएस, बीसीए करना है तो उनका मैथ और स्टैटिक होना जरूरी है, तो वो आप उस स्ट्रीम के लिए एलिजिबल हैं या नहीं है वो आपको सबसे पहले देख लेना है। तो वही किस से आप ट्वेल्व पास किए हैं उसके बाद स्ट्रीम के लिए। Select domicile state to get benefit reservation, आप यदि बिहार के हैं तो आपको कुछ रिजर्वेशन मिलेगा, तो आपको वहां पे डोमिसाइल सेलेक्ट कर देना है। तो ऊपर साइन अप करने के लिए इतनी चीजों की आपकी जरूरत हो। जैसे ही साइन अप करेंगे तो आप साइन अप सक्सेसफुली ऐसे करके आ जाएगा। Application ID and password are now available on your SMS and registered email. सबसे जरूरी बात, सबसे जरूरी बात कि एप्लीकेशन आईडी आपको एक मिलेगा, एक एप्लीकेशन आईडी मिलेगा और एक पासवर्ड मिलेगा, ठीक है। इसको संजो कर रखना है, इसको संजो कर रखना है। एप्लीकेशन आईडी पासवर्ड को दो तीन जगह फोन में लिख दीजिए, दो तीन जगह कॉपी में लिख दीजिए, कोई सर्टिफिकेट पर लिख दीजिए, सही से आपको रखना है, क्योंकि यदि एक बार इसमें गुम हो गया तो प्रॉब्लम होगी। तो जब आप इसको संजो कर रखना है, आपके मेल पर चला जाएगा और आपके मोबाइल नंबर पर। फिर आपको क्या करना है, फिर होम पेज पर आ जाइएगा। जैसे ही आपका रजिस्टर्ड हो जाएगा आप होम पेज पे वापस आ जाइएगा। फिर यहाँ पे आ जाएगा कैंडिडेट लॉगिन। कैंडिडेट आप हो गए हैं, आप वहाँ पे साइन अप कर लिए हैं, अब कैंडिडेट लॉगिन, तो यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड आपको डाल देना है, ठीक है। यदि आप पासवर्ड भूल जाते हैं, ठीक है, यदि आप पासवर्ड भूल जाते, if you forget your password then click on the forget password. यहाँ पे देखिए फॉरगेट पासवर्ड है, यदि आप पासवर्ड भूल जाते हैं तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। तो पहले तो आपको भूलना नहीं है पासवर्ड, सबसे ज्यादा जरूरी कि आपको पासवर्ड नहीं भूलना है। यदि भूल गए तो आप रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर देंगे और उस पर ओटीपी भेजाएगा, ओटीपी जाएगा और वहां से आप ओटीपी डालकर ओटीपी डालकर उसके बाद आप अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। देखिए ऐसे ओटीपी डाल दिए, यहाँ पे ओटीपी डाल दिए, फिर वेरीफाई ओटीपी आएगा, उसके बाद आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा। यहाँ पे देखिए your registration number, registration number, your mobile number, your date of birth, enter your new password, confirm your new password. इतना चीज भरने के बाद अपडेट कर दीजिएगा तो आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा। यदि आप पासवर्ड गुम जाता है तो आपको गुमना नहीं है। पासवर्ड बदलने के लिए क्या जरूरी है, रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपको मिलेगा, registration mobile number, date of birth, new password, confirm new password और क्लिक ऑन अपडेट बटन आपको कर देना है। तो आपका क्या हो जाएगा, सक्सेसफुली इस तरीके से आ जाएगा कि password change successfully, new password are now available on your mobile, और न्यू पासवर्ड जो रहेगा वो आपके मोबाइल पे चला जाएगा। यहाँ तक समझ गए। सबसे पहले हम आपको समझाना क्या चाह रहे थे कि सबसे पहले आपको क्या समझाएं कि sign up for new application आपको करना है, क्या क्या रखना है वो भी मैंने आपको बता दिया। फिर जैसे ही साइन अप करेंगे तो एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड आपको मिल जाएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर जिसको बोलते हैं वो मिल जाएगा। उसके बाद आपको कैंडिडेट लॉगिन करना है, यदि भूल गए तो उसका भी प्रोसेस हम आपको बता दिए हैं। यदि आप यूजर आईडी भूल जाते हैं, यूजर आईडी भूल जाते हैं तो उसकी प्रक्रिया क्या है, उसकी भी प्रक्रिया मैं आपको बता देना चाहता हूं एक बार में। सबसे पहले रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालिएगा, यहाँ पर सेंड ओटीपी कीजिएगा। ओटीपी करने के बाद क्या कीजिएगा, ओटीपी करने के बाद ओटीपी डालिएगा। ओटीपी डालने के बाद वेरीफाई ओटीपी कीजिएगा। वेरीफाई ओटीपी जब कर लीजिएगा तो आपका सीधे आप यूजर आईडी वहां से प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, मोबाइल नंबर और डेट ऑफ बर्थ करके यूजर आईडी प्राप्त कर सकते हैं। वो सब रही बात, अब आगे लॉगिन पैनल पे आ जाते हैं। वो सब रही बात, यदि हम भूल जाते हैं तो क्या होता है, स्टेप टू होता है लॉगिन पैनल। जैसे ही आपको यूजर आईडी पासवर्ड मिल जाएगा तो यहाँ पे कैंडिडेट लॉगिन है, यहाँ पे आप लॉगिन कीजिएगा। एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड डाल के यहाँ पे आपको क्या करना है, लॉगिन करना है। जब आप वहां पे सब कुछ करने के बाद, साइन अप करने के बाद आपको मोबाइल पे जो एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड आएगा वहां पे आपको क्या करना है, साइन अप करना है कैंडिडेट लॉगिन पर। कैंडिडेट लॉगिन करने के बाद जैसे ही कीजिएगा उस उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। नेम ऑफ कैंडिडेट जैसे राम कुमार शर्मा है, फिर mobile number, email ID, candidate, ये अपना आप मिला लीजिएगा कि आपका सही है या गलत है। कैंडिडेट लॉगिन करने के बाद एक एक नाम, बेसिक डिटेल्स आपको वहां पे देख लेना है कि मेरा ही है ना, वो सारा अच्छे से देखने के बाद आपको आगे करना है। आगे क्या करना है, सबसे पहले Click on the next step, आप यहीं पे एक आएगा नेक्स्ट स्टेप का, यहीं पे एक आएगा नेक्स्ट स्टेप का, तो आपको क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप करना है, नेक्स्ट स्टेप। और इंस्ट्रक्शन पढ़ने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, पर्सनल डिटेल्स भरने हैं। क्या भरने हैं, पर्सनल डिटेल्स, जैसे एप्लीकेशन आईडी, ये फादर्स नेम आपको भरना है, इंडियन तो भरा हुआ रहेगा, मेल भरना है, किस class से आते हैं, क्या है, वो सारा का सारा डेट ऑफ बर्थ भरना है, माम का, मम्मी का नाम भरना है, रिलीजन क्या है, डोमिसाइल क्या है, ब्लड ग्रुप क्या है, नहीं जानते हैं तो कोई बड़ी बात नहीं है, या आप होते हैं ना फिजिकली हैंडीकैप्ड वो हैं या नहीं है, ये सारा का सारा आपको अच्छे से क्या करना है, भर देना है। मैं आपको थोड़ा सा अच्छे से दिखा देता हूँ। फिर आपका ईमेल नंबर जो है और ईमेल आईडी सारा रहेगा, एड्रेस भी आपको यहाँ पे देखिए कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस, ये सारा कुछ अच्छे से आपको क्या करना है, भर देना है। एक बार आपको एक बार और अच्छे से दिखा देता हूँ। जैसे ही नेक्स्ट स्टेप कीजिएगा तो आपको इतना डिटेल्स अच्छे से भरना होगा। कहीं पे आप यदि गलती करते हैं तो आपका जो एडमिशन है वो कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे नाम आपका रहेगा, पिताजी का नाम अच्छे से, इंडियन मेल, किस class से आते हैं, ईडब्ल्यूएस से आते हैं, ओबीसी से आते हैं, एससी एसटी से आते हैं, ठीक है। इसके बाद आपका आधार नंबर यहाँ पे अच्छे से भरना है, ब्लड ग्रुप हैंडीकैप्ड वाला भरना है, मदर का नाम, date of birth, religion, domicile. इसके बाद पूरे अच्छा से आपको एड्रेस भरना है, परमानेंट एड्रेस भरना है। और यहाँ पे देखिए सेव एंड नेक्स्ट, यहाँ पे देखिए आपका आता है सेव एंड नेक्स्ट। उसके बाद आपको क्या कर देना है, सेव एंड नेक्स्ट। जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट कीजिएगा, जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट कीजिएगा तो इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। इस तरीके के इंटरफेस, उसमें आपको देना है कि मैट्रिक, मैट्रिक किस बोर्ड से पास किए हैं, तो बीएससीबी से किए हैं, किस साल पास किए हैं, उस समय परसेंटेज था या सीजीपी था, तो परसेंटेज रहेगा तो परसेंटेज, कितना परसेंट आया आपके पांचों सब्जेक्ट में 500 में, कौन कौन रोल नंबर क्या था, कौन कौन से सब्जेक्ट थे, इस टाइप से। इंटरमीडिएट किससे पास किए हैं, कौन से साल में किए हैं, परसेंटेज था या सीजीपी था, टोटल पांच सब्जेक्ट में आपका कितना नंबर आया, उसके साथ क्या रोल नंबर था और कौन कौन से सब्जेक्ट थे, ऐसे करके ये दोनों आपको यहाँ पर भर देना है। अगला आ गया, क्या आ गया, एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको भर देना है। ये भरने के बाद सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, सबसे ही ज्यादा इंपॉर्टेंट आपको क्या करना है, सबसे पहले अपलोड फोटो करना है। फोटो क्या होना चाहिए, मैक्सिमम साइज 50 केबी का होना चाहिए। जिसे देख रहे हैं इसका फोटो अपलोड है। फोटो क्या होना चाहिए, मैक्सिमम 50 केबी। अपलोडेड सिग्नेचर, सिग्नेचर भी आपको मैक्सिमम 50 केबी का होना चाहिए, अपलोड सिग्नेचर करना चाहिए। Ten plus two certificate upload करना है, ten plus two marksheet upload करना है, ठीक है। Marksheet upload scan copy of matric, सबसे पहले मैट्रिक का करना है, सबसे पहले मैट्रिक का करना है, फिर इंटरमीडिएट का करना है। यदि कोई कास्ट है जैसे ओबीसी वगैरह है तो ओबीसी वाले सर्टिफिकेट यहाँ पे देंगे। आधार कार्ड करना है आगे पीछे दोनों यहाँ पर अपलोड करना, upload file, upload file, upload file, यहाँ से आप देख सकते हैं, ठीक है। कोई हैंडीकैप्ड है तो वो अपना सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे। इसके बाद स्टाफ कोटा के कोई है तो वो सर्टिफिकेट, ये सब आपके काम की चीज नहीं है। आपके काम की चीज है कि यहाँ पे आपको अपना फोटो अपलोड करना है, आपको सिग्नेचर अपलोड करना है, आपको टेंथ का मार्कशीट करना है, ट्वेल्व का मार्कशीट करना है, इसके साथ आधार कार्ड करना है और इसके साथ क्या करना है कि यदि आप आरक्षण लेना चाहते हैं तो अपने कोटा वाला को ये अपना कास्ट सर्टिफिकेट अपलोड करना है। इतना अपलोड करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा save and preview, save and preview. तो आपको क्या करना है, सेव एंड प्रीव्यू कर देना है। जैसे ही सेव एंड प्रीव्यू कीजिएगा तो ये सारा वही बात है, अढ़ाई सौ के बी से ज्यादा नहीं होना चाहिए। ये सारा का सारा वही बात जो मैं आपको समझाया। प्रीव्यू फॉर्म आ जाएगा, फोटो अपलोड एंड सिग्नेचर करने के बाद आपका क्या आएगा, रिव्यू फॉर्म। आपको ऐसे करके ये आ जाएगा, ठीक है, ये आ जाएगा इस तरीके से कि आपने क्या क्या भरा है, कहाँ से पास किए। तो एक एक चीज अच्छे से मिलाने के बाद आपका नाम है, आपका सिग्नेचर है, ये एक एक चीज अच्छे से करने के बाद यहाँ पर आपको करना है सबमिट फॉर्म। क्या करना है, सबमिट फॉर्म, सबमिट फॉर्म कर देना है। जैसे ही सबमिट फॉर्म कीजिएगा तो सबमिट फॉर्म आ जाएगा। सबमिट फॉर्म करने के बाद आपका यहाँ पे detail saved successfully, click okay to payment, यहाँ ओके करके पेमेंट कर दीजिएगा। पेमेंट कैसे करना है, पेमेंट जैसे ही आप करने के लिए जाइएगा तो इस तरीके के खुलेगा, इस तरीके के खुलेगा। आपको क्या करना है, pay for application form, pay for application form. तो जैसे 1100 लग रहा है तो जो भी आपका कटेगा वो पे फॉर एप्लीकेशन फॉर्म कीजिएगा। उसके बाद आप क्रेडिट कार्ड से कटवाना चाहते हैं, डेबिट कार्ड से कटवाना, नेट बैंकिंग से, यूपीआई, कुछ से भी कटवा कर यहाँ पर पे नाउ कर देंगे। क्या कर देंगे, पे नाउ। पे जैसे ही कीजिएगा कुछ देर के बाद, कुछ देर के बाद खुद ब खुद पेमेंट हो जाएगा और इस तरीके के आपका, इस तरीके से आपका प्रिंट निकल के आ जाएगा। इस प्रिंट को संभाल कर आपको रखना है, इस प्रिंट को संभाल के रखना है और इसके साथ ये वाला भी प्रिंट पेमेंट का रिसिप्ट भी आपको संभाल कर रखना है। Now all step are completed, now all step are completed और आप अपना ऑनलाइन फॉर्म भर चुके हैं। तो सारा कुछ अच्छे से मैंने आपको बता दिया है कि आपको कैसे कैसे एक एक बात। अब भी आप नहीं जागे हैं, तैयारी नहीं करना शुरू किए हैं, जी जान से लगा दीजिए। आपके पास डेढ़ महीने का समय बहुत ज्यादा होता है और डेढ़ महीने में मैं आपको तैयार कर दूंगा, ये मेरा वादा है। यदि किन्हीं को लगता है कि सामने वाला ऐसे ही बोल रहा है तो कृपया नहीं ज्वाइन करें, पर किन्हीं को लगता है कि नहीं मुझे पटना विश्वविद्यालय में पढ़ना ही है तो seven three seven zero eight four zero five zero four पे मैं आपका ऑनलाइन अप्लाई करूंगा, मैं आपको पढ़ाऊंगा। और nine one one zero nine two nine six four one online apply करने के लिए भी आप कॉल कर सकते हैं और class करने के लिए भी कॉल कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, जय बिहार।